आल राइट गाईज तो आज नया खबर निकल गया है कि दिल्ली के मुखमंतरी अरबिंद केजरिवाल का कथित सराव घोटाले में ED ने ग्रेफतार कर लिया यानि कि ED का मतलब यह है कि जो सराव घोटाले के जो परवर्तक निदेशक जो होते हैं उनके डिपार्टमेंट को से ED बोला जाता है दिल्ली के आवकारी नीती यानि कि 2001 से 22 में सराव करववारी को गलत तरीके से फायदा पहुचाने और बदले में 100 करोर की रिष्वत लेने का रोप दिल्ली के आवम आदमी पार्टी सरकार परपरा है जिससे उनको आज गिरफतार कर लिया गया है तो देखते हैं इस गिरफतारी में पब्लिक का क्या रियक्षन है तो चलो हम लोग इस्टार्ट करते हैं 321 लेट्स गो अच्छा हुआ रेस हुए जो जूट बोल रहे तो वहीं सामने आ गया सबके अरे बरस्ट तो सभी करते ना एक थुली ना बरस्ट करते वही एक निता बरस्ट मिला आपको कि दिल्ली के शराब मेती मामले में कल मुख्यमंतरी अर्विंद केजरवाल को अरेस्ट किया गया देर रात में पर लोगों की क्या प्रतिक्रिया है इस मामले में आईए जानते हैं सर केजरवाल के अरेस्ट के ओपर आपका क्या कहा है अच्छा हुआ अच्छा हुआ अरेस्ट हुए जो जूट बोल रहे तो वही है और वही जैसे कि पहले वह ऐसे बोलते थे कि सोचल अक्टिविस्ट थे जूट बोलते थे जूट किसी वहां उनको कुछ नहीं था पब्लिक को बेकूब बनाते थे फिरीका बाटके और उसके बाद खुद अपना अंदर डालते थे एक यह और क्या किया अब देखो दादू क्या बोलते हैं ड्राइबर क्यों ऐसा क्यो क्या करने का बहुत अच्छा हुआ वह करब थे आपको भी लगता है हाँ बिल्कुल पहले जो अनना हजारे के साथ बैटकर इतना सब शराब के खिलाफ और सोशल यह सब चीजों में है और जो फ्री में चीजे देते थे डिली में जैसे की बिजली हो गया यह सब हो गया उस यह सब इसी सी से आता है ना बढ़ा घुटाला करें तोड़ा फिरिम देते हैं और अब आपको क्या लगता है अब डिली के सीम बने रहेंगे या कोई नया सीम आए नया सीम आना चाहिए अशाम बदलनी चाहिए कॉन सी सरकार रहें बिल्कुल बिजेपी बीजेपी बीजे आपको लग रहा है कि अपने पास लिए अमदार खासदार तो आपको लग रहा है कि वह जान बूच के अपने पावर का इस्तमाल कर लग तो ही रहे हैं अभी क्या आपको लगता है कि अभी केजिवाल सीम बने रहेंगे क्योंकि वह जेल जा चुका है कोई नाया सीम नाय बने रहेंगे वन्हों नाय चालो एक तो पॉसिटिव पॉइंट आया है विए तो होना है यह गलत कर रहा है एडी लगा के सीबाए लगा कि बज़ेपी वाली विंद केजिवाल का जो अरेस्ट हुआ है क्या लगता है आपक शरकार जो दिल्ली में जितना दिन तक उन्होंने अच्छा बहुत अच्छा काम किया जो यह सरकार अभी है विजएपी की सरकार है लोगों को डराने और का काम इसलिए कर रही है कि हमारे परच में खड़े ना रहे है इसलिए उनको अंदर डाला जा कि लोग जो भी अगर इनके उपर आवाज उठाते हैं उन्हें एडी के जोग दिया जाता है और मैं कहता हूं कि यह जो सरकार है लोगों को पर अत्याचार हो रहा है यह नहीं होना चाहिए मतलब आप यह कह रहें केजरिवाल हेमन सुरेन जैसे जितने भी चीफ मिनिस्टर हमारे रहे हैं सब निर्दोश है जो इनके खिलाफ हावाज उठाएगा उनके उपर यह ऐसी कारवाई करते रहें पंजाब में कितना अच्छा चल रहा है पता यह ना कुछ है क्या हूं पर हर जो भी क्या बोलते हैं दो सावित मतर निर्दोश है तो सावित कर सकें अधर वाइज जैसा कि दस समन उनको समीट की गया लगया था आज नॉर्मल पप्लिक हम लोगे व्यू करते हैं अगर वह यह मैं पहले सब्मीट हो जाते हैं तो आज यह स्थिति उत्पन नहीं होती त दो आपको सब्सक्राइब करते हैं तो आपको सजा नहीं दे सकता कुछ दिन परशान हो सकते हो आप लेकिन सजा नहीं होता आपको अज girou see realist do you want him out I am actually from Delhi so I believe that he has gotten a lot of change like I am somebody who stays there on the ground and I have seen a lot of changes happening plus he listens to the people I would say he people matter to him but for the other political parties we are just pawns of a game that they're playing so I don't want him replaced I want him to continue but on I want the cage rival of the man who was the people's man and not the man he is right now तो ये थी general public की reaction उनका मानना ये है पर आप लोग क्या चाहते हैं कि आप चाहते हैं कि केजरिवाल बाहर आ जाए कि आपको लगता है उन्होंने कुछ गलत क्या है या आपको लगता है कि उनका इसमें कोई हाथ नहीं है वो जेल से बाहर आएंगे या नहीं आएंगे तो समय ही बताएगा पर आप अपने views comment section में डाला ना भूले और ऐसे वीडियो अगर आप और देखना चाहते हैं तो जरूर हमें बताईए आप मारे चानल को like, share और subscribe जरूर कीजेए तो भाई लोग कैसा लगा ये वीडियो यानि कि इसमें कहीं कहीं politics मुझे नजर आ रहा है क्योंकि अभी कुछ दिन के बाद चुना होने वाला है तो कुछ लोग ये बोल रहे हैं कि केजरी वाल को आना चाहिए कुछ लोग बोल रहे हैं नहीं आना चाहिए कुछ लोग बोल रहे हैं पंजाब में तो कितना अच्छा चला यानि कि कुछ लोग बोल रहे हैं कि समन फिरी में क्यों मठ रहा था वो घोटा ले के पैसे जो होते हैं घोटा ले के पैसे से आधा पैसे फिरी दे देते हैं आधा पैसे खुद रखते थे यानि कि हमको लगता है कि कहीं न कहीं कुछ तो गरबर है यानि कि पॉलिटिक्स है इसमें और जो जिस आदमी को इसमें फैदा है यानि कि बेनी फेटे है वो लोग बोलने हैं कि चलो भाई वो आना चाहिए जो लोग को कुछ परिस्वानी हुआ है वो सोचते हैं कि बीजेप आना चाहिए तो आपका क्या रहा है इस गिरेफतारी के बारे में हमें कोमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो प्लीज सब्सक्राइब करें ताकि अगले वीडियो का नोटीफिकेशन आपको मिलता रहें मिलते हैं नेक्स् झाल करें तो